एक्स्प्लेन करने वाली हूँ पैरसाइट पार्ट वन फिल्म को आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अदि आपको मेरी एक्स्प्लेनेशन पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो पर एक लाइक दे दे ताके मुझे ऐसी मूविस बनाने की मोट की विशन मिल सके फिल्म सुरू होती है तो हम क्रियेचर जैसे दिखने वाली जीवों को देखते हैं जिन्हें की पैरसाइट कहा जाता है यह पैरसाइट समुद्र से निकलकर तीजी से टाउन के तरफ बढ़ रहे होते हैं तब ही हम एक आत्मी को देखते हैं जोकि सोड़ा म्वी जाता है जो इयेरफोनस कांद में डाल कर म्योजिक सुन रहा था तब ही एक layer उसके कांद कर दिमाग में जाने की कोशम करता है लेकिन कि सिनीची नेहां अपने कांड इयेट दो ग्रेश्क कांसे नहीं चांब ऑताए तब ही वh लेकिन तब ही वो creature सिनीची के दाए हाथ में काटकर उसके हाथ के अंदर घुश जाता है। सिनीची उस creature को रोकने के लिए अपने हाथ में charger का wire को बांध देता है। सिनीची कि और उसकी mother भे वाह पर आ जाती है। सिनीची अपनी मदर को बताता है कि कोई साप दिखने वाला चीव उसके हाथ में घुस गया है लेकिन उसकी मदर को तो उसका हाथ बिलकुल नॉर्मल लग रहा था वो से कहती है कि तुम देर रात तक कानमे एयरफोंस चाकर यूचक संते रहते हो तो सायद तुमने कुछ सपना देख लिया होगा सिनीची भी यही सोचता है और वो अर्मस हो जाता है लेकिन सुबह होने के बाद सिनीची को अपने दाए हाथ में कुछ अच्छी महसूस होना जूरू जाता है इसके बाद हम उसी आत्मे को दिखते हैं जिसे की रात में एक पैरसाइट ने इंफेक्ट कर दिया था वो आत्मी अपने पत्नी के पास जाता है और ग्रीचर जैसे अपने सर को खोल कर अपने पत्नी के सर को ही खा जाता है और यहां में बता चलता है कि ये ग्रीचर किसे को पे इंफरक्ट करने के बाद उसके पूरी बाड़ी को कंट्रोल कर सकता है और इन क्रीजर्स का खाना होता है इनसान, यानि कि ये इनसान के जिरी में गपचा करके इनसान को ही खाते है अब हमी सिनी जी को दिखाया जाता है, जो अपनी स्कूल जा रहा होता है, तब है उसके गल्फरेंड सितों में आती है और उसका राइट हैंड खुद बखुद उसे गल्फरेंड पर टज़ करता है, तो उसकी कल्फरेंड वहां से चली जाती है सुनी जी के साथ उसकूल में भी बहुत ही अजीव होता है जब सुनी जीग कारवड़ गिर जाता है और वो उसे उठाने चाता है तो भी उसका हाथ खुट-बुखट लंबा हो जाता है सिर्फ इतना ही नहीं सिनीची बहुत ही दूर से बास्केट बॉल को बास्केट के अंदर डाल पा रहा था या सिनीची को रियलाइस होता है कि जरूर जो रात में वो प्रियचर उसके हाथ में इंटर किया था उसने ही कुछ किया है तो सिनीची अपने राइट हैंड को काटने के कोशिश करता है लेकिन तभी उसका राइट हैंड एक अजीव से मॉंस्टर में बदल कर उसे दरा देता है जिसके बाद वो पैरासाइट सिनीची के बातों को बार बार दोरा रहा था ऐसा लग रहा था जैसे कि वो सिनीची के बातों को सीख रहा हो यह पैरासाइट बुक्स और इंटरनेट के जरीए सिनीची के बातों को बोलना सीख जाता है यह पैरासाइट सिनीची के हाथ में इसलिए था क्योंकि वो उसके दिमाग में घुस नहीं पाया और इसलिए वो अब सिर्ची के दाएं हाथ को ही कंट्रूल कर सकता है यहाँ पर सिर्ची और यह पैरसाइट एक दूसरे से जुड़ चुके थे यहाँ सिर्ची पैरसाइट को कहता है कि वो उसे काट कर अलग कर देगा जिस पर पैरसाइट करता है कि अगर उसने ऐसा किया तो वो पैरसाइट मर जाएगा यहाँ पैरसाइट सिनीची को यकीन दिलाता है कि वो उसका होश्ट है और वो उससे कभी कुछ नहीं करेगा क्योंकि जब तक सिनिची जिन्दा रहेगा वो पैरसाइट यानि कि वो क्रियेचर भी जिन्दा रहेगा इधर हम एक और आत्मे को देखते है जो भी पैरसाइट से इंटरेक्टेड था और उसने अपनी पत्नी को मार कर खा लिया था यहाँ पर यह पैरसाइट इस दुन्या के सारे चीज़ों को सीख रहा होता है यहाँ तक कि वो मार्सल आर्ट को सिर्फ देख कर ही सीख जाता है यहाँ यह पैरसाइट खुद को मिगी नाम देता है मिगी जिसका जैपनिस में अर्थ होता है दाया हाथ क्योंकि ये पैरसाइट सनीची के दाएं हाथ में था तो इसलिए उसने खुद को ये मेकी नाम दिया और यहाँ पर ये दोरों बहुत ही अच्छे दोस्त बन जाते हैं लेकिन सहर में बाकी सारे पैरसाइट ने अपना आतंग सुरू कर दिया था और वो इनसानों को खा जा रहे थे एक दिन मेकी सनीची को खीच कर एक रेस्टर में लेकर जाता है जहां एक पैरसाइट इनसान को खा रहा था चुक्के मेकी एक पैरसाइट था तो वो अपने आसपास के पैरसाइट को सेंस कर सकता था रेस्टरेंट वारा पैरसाइट मेगी को अपना दो समझता है क्योंकि वो भी एक पैरसाइट है लेकिन जब उसे ये पता चलता है कि मेगी इस इनसान की पूरी बाड़ी को कंट्रोल नहीं कर पाया है तो वो सनीची को मारने के लिए आगे बढ़ता है सनीची वहाँ से भागने की कोशिश करता है लेकिन वो भाग नहीं पाता यहाँ इस पैरसाइट का सर भी मौंस्टर की तरह खुलता है और वो सनीची पर अटेक कर देता है लेकिन मेगी सनीची को बचाते हुए उस क्रेचर का गला काट कर उसे ही मार देता है यहाँ मेगी ने ऐसा कुद को बचाने के लिए किया था क्योंकि अगर सनीची मर जाता तो वो भी जिन्दा नहीं बचता क्योंकि एक होश्ट के बिना पैरसाइट जिन्दा नहीं रह सकता टेवी पर लोगों के मरने के नियूज आ रहे थी लेकिन पुलिस ये पता नहीं लगा पा रहे थी कि इन लोगों को मारा किसने है उन्हें ये पता नहीं होता कि ये काम इंसान के सकल में मौन्स्टर का है यानि कि पैरसाइट का है सिनीची मेगी से कहता है कि उसे अपने दोस्तों को रोगना होगा यानि कि मेगी को बागी के पैरसाइट को मारना होगा वो इस तरह इंसानों को नहीं खा सकते जिस पर मेगी कहता है कि वो सिर्फ अपना खाना खा रहे है जैसे इंसान दूसरे जानवरों और वेजटीबल्स को खाते है बिलकुल वैसे ही पैरसाइट इंसानों को घाते हैं और उसके सबसे इसमें कुछ गलत नहीं है अगले दियर एसेमली में में की सिनिची को बताता है कि इस स्कूल में भी एक पैरसाइट गोसाया है और ये कोई और नहीं बलकि उनके नई टीचर दामिया है और वो भी सिनिची को पहचान जाती है स्कूल के बाहर दामियो सिनिची को कहती है कि तुम्हें मुझसे डरने की कुई जरूरत नी है सिनिची यहां पूछता है कि तुम इस स्कूल में किस इरादिसाई हो जिस पर दामियो कहती है कि वो बागी पैरासाइट से अलग है और मैं यहाँ पर किसी को नुसान पहुचाने नहीं बस मैं इनसानों के जिंदगी के जीने के तरीकों पर स्टडी करना चाहती हूँ वो सिनिच्ची को और दो पैरासाइट से मिलाती है जिसमें एक पुलिस ऑफिसर है और उसका नाम मिस्टर ए है और दूसरे का नाम सिमाता है तामिया मेगे से कहती है कि वो मिस्टर ए के बच्चे के माँ बनने वाली है और पैरासाइट क्रियेचर होने के बाद भी उनका बच्चा बिलकुल नॉर्मल हुमन है और वो चाहे तो इनसानों के रूप में इस दुनिया में रह सकते है बिस उन्हें इनसानों को छिप करके खाना होगा वो मेगे को भी अपने गृप में सामिल होने को कहती है लेकिन यहां मेगे मना कर देता है कुछ दिनों बाद मिस्टर ए सिमिची के सामने आता है और मेगे कहता है कि यह हम दुनों को मारने आया है मिस्टर ए को पता चल गया था कि रेस्टराइन में जो पैरसाइट मरा था उसे मेगे नहीं मारा था मिस्टर ए मॉस्टर बन कर इन पर अटाक कर देता है लेकिन मिगी उसे कड़ी टक कर देता है और सिनीची मिस्टर ए की बाड़ी में एक रॉट को सा देता है जिसे मिस्टर ए वहीं गिर जाता है और उससे अंदर से बहुत सारा खूट गिरनी लगता है इसके बाद सिनिशी भाग कर अपने घर आ जाता है उसे बहुत पूरा लग रहा था कि उसके हादों एक इनसान की मौत हो गई इधर हम मिस्टर A को देखते हैं जो आफसर के बाड़ी में से निकल कर एक दूसर हुमन की बाड़ी में कबजा कर लीता है मिकी फिर से सिनिशी को जेता मी देता है और कहता है कि कोई पैरसाइट उसके घर के और तेजी से आ रहा है और ये कोई और नहीं बिलकि सिनिशी की ही मा थी जिस पर मिस्टर A पैरसाइट ने कपचा कर लिया है मिकी कहता है कि अब कोई फैदा नहीं है और उन्हीं उसकी माँ को मारना होगा लेकिन सिनीची मेगे को कहता है कि वो उसकी माँ को कोई भी रुकसान नहीं पहुँचाएगा लेकिन उसकी माँ का सर्वी एक माश्टर की तरह खुलता है और वो सिनीची के दिल में होल कर देती है इसके बाद मिस्टर A सुनीची और मेगी को वही मरने छोड़कर वहाँ से चला जाता है लेकिन अगले दिन सुनीची बिल्कुल सही सलामत जाग जाता है मेगी उसे बताता है कि उसने अपने सेल्फ स्पार्टिकल का यूज करके उसके दिल को हेल कर दिया है जिससे वो तुनों बच गए लेकिन सुनीची को यहाँ नहीं पता होता कि ऐसा करने पर उसके पूरी बॉड़ी इंफेक्टिट हो चुकी है इसके कुछ दिनों बाद हम सुनीची को देखते है जो अपनी मा की खोश कर रहा होता है लेकिन वो उन्हें कहीं नहीं मिलती वो तामिया से भी मिस्टर A का पता पूछता है और से मारने की बिदम की देता है लेकिन वो काफी पाउर्फुल थी और वो उन्हें मिस्टर A के बारे में कुछ नहीं बता दे तामिया के कहने पर एक पैरा साइट तके से नहीं अब यहां के मेर कैंडिडिट को इंफेक्टेट कर दिया था जिससे वो मेर बंड की इस उड़ी सहर को कंट्रोल कर सके इधर धीरे-धीरे सिनिची में मेगी के परसनाल्टी मर्च होने लगती है जब एक दिन सिनिची अपने गल्फरेंड सतौमी के साथ सौपिंग करने निकला था तो वो काफी अची पहेप करता है सिनिची पहले बहुत ही सरमिला और डर्बुक था लेकिन अब वो बिल्कुल लिडर और बंतमीज हो गया था जिसके कारण सिनिची और सतौमी में लड़ाई हो जाती है मेंगे सिनिची को ये भी बिताता है कि अब उसे दिन में चार गंटी सोनी के जरूत पड़ती है और ये चार गंटी तिन का कोई भी समय हो सकता है और अगर ऐसे में कोई पाया साइड उस पर अटैक करता है तो सिनिची को यहां पर खुद ही उससे निपटना होगा इसके बाद हम सिमादा को देखते हैं जो भी सिनिची के स्कूल में ट्रांसफर हो जाता है जो लड़कियों के साथ फ्रेंडली होने का नाटक करता है लेकिन कुछ दिनों बाद कुछ लड़कियों को उसकी असली आइडिनिटी के बारें पता चल जाता है कि वो एक मॉंस्टर है इन सभी लड़कियों में सतों में भी सामिल थी यहां सिमादा मॉंस्टर बढ़कियों के उन सभी लड़कियों को मारने लगता है लेकिन ऐससे पहले कि वो सतों में को मार पाता स्निची वहाँ पर आकर उसे बरचा लेता है और उसे लेकर उस building से कूच जाता है ता मैं अब यहां कर देखती है कि सिमादा out of control हो गया है और अब वो भी चाती थी कि वो मारा जाए फर्णा उनका monster बढ़ने का राज खुल सकता है इसलिए वो वहाँ पर एक exclusive figure चली जाती है लेकिन इससे सिमादा को कुछ नहीं होता यहां बुलस आ जाती है लेकिन वो भी सिमादा को नहीं मार पाती इधर सतौमी को ambulance के लिए जाने के बहुत मेंगे सिनीची को बताता है कि सिमादा स्कूल की जट की तरफ जा रहा है इसलिए सिनीची एक दूसरे बिल्डिंग में जड़कर मेंगे को एक धनुस बना कर सिमादा को मार देता है ताम्या सिनीची से फिर से मिलती है और उसे मिस्टर A का address दे देती है क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि सिनीची उसे या उसके बच्चे को कोई भी हाम करे वो एक मदर यानि की माँ होने का एहसास को experience करना चाहती थी अब address लेकर सिनीची सीधी मिस्टर A तक पहुँच जाता है जो अभी भी उसके माँ की ही बाड़ी में होता है सिनीची उसे मार कर अपनी माँ को अजात करना चाहता था लेकिन इससे समय मिकी सो जाता है और वो सिनीची को अकेले ही मिस्टर A को लड़ने को कहता है मिस्टर A मौस्टर मन के सिनीची पर भारी पढ़ रहा था लेकिन उसकी माँ मिस्टर A पर थोड़ी देर के लिए कंट्रोल कर लीती है जिससे सिनिची उसके करदन काट कर उसे मार देता है जिसके साथ मिस्टर A और उसके माँ दोरों ही मारी जाते है इसके बाद हम देखते हैं कि तक्यसी पैरासाइट मियर का इलक्सन जेत किया है और अब वो पूरे सहर को कंट्रोल कर सकता है साथ ही तामिया और तक्यसी के पास अब एक मिस्टीरियस पैरासाइट गोटो को भी देख पाते है जो कि काफी पाउर्फुल है और साथ वो इनका लीजर है सिनीची अपनी गर्फरेंट को देखने के लिए हॉस्पिटल में जाता है और वही पर डिसाइट करता है कि अब वो सभी पैरासाइट को ढून ढून कर एक एक करके मार देगा अट लास्ट हम वेंडो के बाहर एक जासुस को देखते हैं जो सिनीची पर नचर रखे हुए था और वो सिनीची और मिगी की तस्वीर की जरा था और यही पर पैरासाइट पार्ट वन खत्म हो जाती है तो काईस मुझे उम्मीद है कि आपको इस फिल्म की एकस्प्लानेशन बेहती पसंदायोगी तो प्लीज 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 इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो पर एक लाइक देकर एक अच्छा सा कमेंट कर दे ताके मुझे आपके लिए ऐसी मूविस पनाने की मोटिवेशन मिल सके तो अब मिलते हैं पैरासाइट पार्ट टू फिल्म की एकस्प्लानेशन में तब तक लिए भी सीफ, भी अलर्ट